हेलो व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे vegetarian nargisi kofte. Restaurant style nargisi kofte बनाने की ये एक सीक्रेट रेसिपी है। इसमें अंडा नहीं है, पर ये दिखने में वैसी लग रही है। इसकी स्टफिंग की खासियत है। nargisi kofta curry के साथ में मैंने तंदूरी रोटी भी बनाई है। चलिए अब जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। ingredients नोट कर लीजिए। पहले से ही काजू को दूध में भिगो के रखना है। प्याज टमाटर सबकी पेस्ट बनानी है। पहले हम ग्रेवी बना लेते हैं। इसके लिए हम आधा कप घी गरम करेंगे। जैसे ही घी गरम होगा हम उसमें जीरा, लौंग, काले मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची सब डाल देंगे और तड़कने का इंतज़ार करेंगे। जैसे ही ये तड़कने लगेगा प्याज, लहसुन और अदरक की पेस्ट इसमें डाल देंगे। अच्छे से हिलाएंगे। इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये तेल ना छोड़ दे। फिर इसमें हल्दी, मिर्च, धनिया डाल देंगे, नमक भी डाल देंगे और अच्छे से मसाले को हिलाएंगे। बिना नमक के मसाला जल्दी से पकता नहीं, इसे नमक डालना बहुत ज़रूरी है पहले। अब इसमें टमाटर की जो पेस्ट बनाई है वो भी डाल देंगे। इसे तब तक हिलाएंगे जब तक कि ये घी ना छोड़ दे। देखिए किस तरह से घी ऊपर आ गया है। अब हम आधा कप दही डालेंगे इसके अंदर और इसे जल्दी जल्दी हिलाएंगे ताकि ये फटे नहीं। अच्छे से हिलाते चले जाएंगे। देखिए किस तरह से जाली पड़ गई है मसाले में। अब दूध में भीगे काजू की जो पेस्ट हमने तैयार की वो इसमें डाल देंगे। अच्छे से इसे हिलाएंगे। अब इसमें दूध डाल देंगे। ग्रेवी बस तैयार ही होने वाली है। इसे बराबर हिलाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो दूध जल सकता है। फिर पानी डालेंगे इसमें। इसे अच्छे से हिलाएंगे जब तक कि घी ना छोड़े। नरगिसी कोफ्ते की करी पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। इसे धनिए से सजाएं। जल्दी से कोफ्ते की तैयारी शुरू करते हैं। पतली पतली kamal kakdi को धोकर, छीलकर, काटकर ग्रेट कर लेंगे। इसमें काम आने वाली सारी सामग्री यहाँ पर लिखी हुई है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने सामग्री लिखी हुई है, आप वहाँ भी देख सकते हैं। इसके लिए कढ़ाई में हम घी गरम करेंगे। इसमें जीरा डालेंगे। जीरा तड़कने लगे तब हम इसमें बेसन डालेंगे। बेसन को भूनेंगे अच्छे से। जब इसमें से खुशबू आने लगे तब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, कद्दूकस किया हुआ अदरक। आउटर कवरिंग को मसालेदार बनाते हुए हम इसमें कद्दूकस की हुई कमल kakdi डाल देंगे। मैंने इसे चॉप करके रखा था। अच्छे से हिलाएंगे। इसे हम बेसन के साथ में पकाएंगे। जब ये थोड़ी गल जाएगी तब हम इसमें दूध डाल देंगे। आप पानी भी डाल सकते हैं। इसका दूध पूरी तरह से सुखा देंगे, ये इस तरह से शेप में आ जाएगी। चलिए अब स्टफिंग की तैयारी शुरू करते हैं। कद्दूकस किए हुए पनीर में नमक और कॉर्नफ्लोर डालेंगे। हमें कमल kakdi के मिक्सचर में पनीर का मिक्सचर स्टफ़ करना है। अच्छे से मिक्स होने के बाद में हम एक पार्ट अलग बाउल में डाल देंगे और तीन पार्ट इसमें रहने चाहिए। इसमें हल्दी भी डाल देंगे एक पार्ट के अंदर। इसे अच्छे से मिला लेंगे। हमें पीली बॉल छोटी और सफ़ेद बॉल उससे बड़ी साइज़ में बनानी है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा मैं क्या करने वाली हूँ। देखिए आगे क्या होता है। हाथ में तेल लगाकर हम टाइट टाइट बॉल्स बनाएंगे। पीली वाली छोटी और सफ़ेद वाली उससे दुगने आकार में बनाएंगे। हम इसी तरह कमल kakdi के मिक्सचर की भी बड़ी बड़ी लोइयाँ बना लेंगे ताकि हम उसमें पनीर स्टफ़ कर सकें। अब हम पनीर की सफ़ेद वाली लोई को फ्लैट करते हुए येलो वाली लोई उसके अंदर स्टफ़ करेंगे। इस तरह पनीर की एक बड़ी बॉल बन जाएगी। इसी तरह से हम सारी बॉल्स तैयार कर लेंगे। अब कमल kakdi की बॉल को भी फ्लैट हाथ में करते हुए इस पनीर वाले बॉल को उसके अंदर स्टफ़ कर देंगे। देखिए है ना कमाल। अच्छे से प्रेस करते हुए इसे बंद कर देंगे, कहीं से पनीर बाहर नहीं निकलना चाहिए। अब आपको कुछ समझ में आया कि जैसे एग होता है उसी तरह से हमने इस स्टफिंग को तैयार किया है। कोफ्ते स्टफ हो चुके हैं। अब हम इन्हें बेसन के आटे में चारों तरफ से लपेटते हुए हाथ से थोड़ा प्रेस करते हुए इन्हें तलने के लिए तैयार कर लेंगे। सभी को इसी तरह से कर लेंगे। अब तेल गरम चढ़ाएंगे और तेल में धीरे धीरे करके हम इन्हें तल लेंगे। कम से मध्यम आंच में इन्हें तलना है। गोल्डन क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक एक करके निकाल लेंगे और दूसरे डाल देंगे। ये nargisi kofte साइज़ में बड़े बड़े ही बनते हैं।
फ्राई करने के बाद में हम इन्हें दो हिस्सों में काट लेंगे। स्पेशल ग्रेवी जो हमने पहले से ही तैयार की हुई थी उसमें इन्हें डाल देंगे। जितना हमें खाना है उतने ही पीस हम डालेंगे। लाजवाब स्वादिष्ट नरगिसी कोफ्ते बनकर तैयार हैं। धनिए से गार्निश कीजिए और सर्व कीजिए। पर अभी हमें तंदूरी रोटी बनानी बाकी है, चलिए बनाते हैं। रोटी पे अच्छे से पानी लगाकर उसे गरम तवे पर डालकर और जब अच्छे से बुलबुले से उठने लगे तब उसे उल्टा करके सेक लें, चारों तरफ घुमाते हुए। अच्छी सी करारी करने के बाद में इसे सीधा कर लें और nargisi kofta curry के साथ में सर्व करें। तंदूरी रोटी के साथ में nargisi kofta curry का स्वाद ही दुगना हो जाएगा। जो खाएगा एक बार वह मांगेगा बार बार। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी रेसिपीज़ को लाइक करें और शेयर करें। जल्द ही मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।